सबको आता है, ठीक है? और गुना करने में कोई बड़ी बात भी नहीं है। आप बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी संख्या का गुना कर लेंगे, पर आप कितना टाइम लेते हैं उसको गुना करने में, क्योंकि कई बार क्या होता है पूरा क्वेश्चन सोल्व हो गया और गुना करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो कई संख्या ऐसी होती है आप देखते ही उनका आंसर बता देंगे। तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक जरूर देखिएगा। अगर ट्रिक अच्छी लगे तो कमेंट करके बताना न भूले और प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। टाइप अलग अलग टाइप की मैं बताऊंगा, ठीक है। आज 20 तक की गुना की बात करेंगे, ठीक है, 20 तक के नंबर की। नेक्स्ट पार्ट आएंगे उसमें बड़ी से बड़ी संख्या की भी बात करेंगे, तो आएंगे तभी जब आप लाइक करेंगे, ठीक है, और शेयर करेंगे। टाइप वन, जब भी किसी नंबर को आपको फाइव से मल्टीप्लाई करना है, किसी भी नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, कितना भी बड़ा नंबर हो, ठीक है, अगर पाँच से उसकी गुणा करनी है उस नंबर की, तो आपको बस दो स्टेप ध्यान में रखने हैं, और वो भी सिर्फ बताने के लिए, आप मेंटली कैलकुलेट कर लेंगे, एक भी सेकंड नहीं लगाएंगे। उस नंबर को दो से भाग करना है और उसके सामने एक जीरो लगा देनी है। कैसे? पहला स्टेप है, उस नंबर को जैसे फाइव की मल्टीप्लाई एटीन में करनी है, तो आपको क्या करना है, एटीन को दो से भाग करना है, कितना आ गया नाइन, और नाइन के सामने एक जीरो लगा दो, कितना आ गया नाइन्टी। तो ये तो आप इजीली कर सकते थे, ठीक है, इसमें तो नहीं टाइम लगता। जैसे ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई फाइव में करनी है, तो ट्वेंटी टू को दो से भाग करेंगे कितना आ जाएगा ग्यारह, और ग्यारह के सामने एक जीरो लगा दो तो कितना आ जाएगा एक सौ दस आंसर आ जाएगा। तो नहीं टाइम लगेगा, मुझे पता है। और एक चीज़ और आप ध्यान रखिए, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि जीरो लगाना है, तो ये देखिए जब भी उस, उस नंबर को दो से भाग करेंगे तो जो भी आएगा उसमें दस की मल्टीप्लाई करनी है, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। मतलब कि जैसे बाईस है, बाईस को आपको दो से भाग किया तो ग्यारह आ गया, और ग्यारह में दस की मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा एक सौ दस, या फिर एक जीरो लगानी है, सिंपल सी बात है। और देख लेते हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी। बाकी आपको कुछ भी नंबर उठाना है और कैलकुलेटर अपनी साइड में रखना है, पहले उससे मल्टीप्लाई करके देखो, फिर कैलकुलेटर से, और फिर देखो आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा, ठीक है। जैसे छत्तीस है, छत्तीस की गुणा पाँच में करती है, तो छत्तीस का हमें पता है आधा क्या होता है, दो से भाग करेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह के सामने एक जीरो लगा दो तो एक सौ अस्सी आंसर आ गया। तो कितना टाइम लगा इसमें, सेकंड भी नहीं लगेगी, आप सोचते ही कर लेंगे। देखिए जब भी छत्तीस की मल्टीप्लाई फाइव में करनी है तो आप लिखना नहीं पड़ेगा, मेनली बात है लिखना नहीं पड़ेगा। छत्तीस का आधा कितना होता है अट्ठारह, अट्ठारह के सामने एक जीरो लगा दो एक सौ अस्सी, तो आप बिल्कुल मतलब विद इन सेकंड बता सकते हैं आंसर। सेवनटीन है, अब देखिए जो ये होता है मतलब कंप्लीटली डिवाइड नहीं हो सकता टू से, तो सेवनटीन है, तो सेवनटीन का हाफ कितना होता है eight point five, eight point five की मल्टीप्लाई टेन में करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा तो एट्टी फाइव, ठीक है। यानी कि एक जीरो बढ़ाएंगे तो जीरो बढ़ाने बढ़ाएंगे तो पहले पॉइंट हटेगा, तो पॉइंट ही हटा लेंगे तो एट्टी फाइव ही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे टू थर्टी सिक्स की मल्टीप्लाई फाइव में करनी है तो आप कितना टाइम लगाएंगे इसको, कुछ टाइम तो लगेगा ना, पर इसको दो से भाग करने में एक भी सेकंड नहीं लगेगा। कितना आएगा एक सौ अट्ठारह, दो सौ छत्तीस का। अब इसको आधा कैसे करना है, अगर आप इसको भी थोड़ा सा देखें तो दो सौ का आधा कितना होता है सौ, और छत्तीस का आधा कितना होता है अट्ठारह, तो ये एक सौ अट्ठारह हो गया। बिल्कुल सिंपल है, उसके सामने एक जीरो लगा दो। तो ऐसे तोड़ तोड़ कर भी आप आधा कर सकते हैं। आधा करना है मेनली दो से भाग करना है तो आधा ही करना है, जो भी नंबर है उसका आधा करना है, उसमें जीरो एक बढ़ा देनी है बस।
तेरह सौ चौंसठ का दो से भाग करेंगे, कितना आ जाएगा? छः सौ बयासी, ठीक है? और उसके सामने एक ज़ीरो बढ़ा देंगे तो कितना आ जाएगा आपका? ये आ जाएगा, ठीक है? छः हज़ार आठ सौ बीस। तेरह सौ चौंसठ की मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो छः हज़ार आठ सौ बीस आंसर आ जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल है। अब दूसरा आपका टाइप है जब मल्टीप्लाई करनी है ट्वेंटी फाइव से। हमने फाइव की बात कर ली, अब ट्वेंटी फाइव में भी कई बार बहुत मल्टीप्लाई होती है। आपने देखा होगा कई बार क्वेश्चन में ट्वेंटी फाइव फाइव की मल्टीप्लाई आती है और आप उसे पूरी को लिख करके मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल वो ही कॉन्सेप्ट रहेगा टाइप वन का ही, बस दो चीज़ चेंज होगी। वहाँ पे हम दो से भाग करते थे, यहाँ चार से भाग करना है बस, ठीक है। अट्ठारह को चार से भाग करेंगे कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट फाइव, और मल्टीप्लाई वहाँ दस से करते थे, यहाँ यहाँ पे सौ से करनी है बस। यानी कि वहाँ पे एक जीरो बढ़ाते थे, यहाँ पे दो जीरो बढ़ानी है। सिंपली ऐसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो स्टेप वन में क्या है, एट्टीन, एट्टीन को डिवाइड करेंगे फोर से तो कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट वन, और फोर पॉइंट वन की मल्टीप्लाई हंड्रेड से करें या फिर दो जीरो बढ़ा दे तो चार सौ पचास आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि मल्टीप्लाई करने का देखिए बहुत आसान तरीका है, और अभी मैं सब सभी मल्टीप्लाई बताने वाला हूँ। ये तो कुछ डायरेक्ट ट्रिक है, बिल्कुल जो आपको सेकंड भी नहीं लगानी है इनको सोल्व करने में। फिर मैं आपको बताऊंगा बड़ी से बड़ी संख्या की, और चाहे कितनी को मतलब किसी भी संख्या का आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वो सेकंड पार्ट में बताने वाला हूँ। आज जो ये पार्ट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या हो गया आपका स्टेप टू में पता चल गया ना आपको। देखिए मैं चाह रहा हूँ कि जितने भी रेलवे वाले बच्चे जुड़े हैं ना, क्योंकि ऑनलाइन पेपर है, आप कैलकुलेशन भी इंक्रीज करिए। एक तो आप अगर लगे हुए हैं बस क्वेश्चन को सोल्व करने में, एक क्वेश्चन को अगर पाँच मिनट में सोल्व कर रहे हैं तो उसको सोल्व करा हुआ मत मानिएगा, वो समझ लीजिए आपने कुछ किया ही नहीं उसमें। अगर दो मिनट भी अगर आपको किसी क्वेश्चन को सोल्व करने में लग रही है तो क्वेश्चन सोल्व नहीं है, वो वो कुछ नहीं है। आप दो दो मिनट लगा के देखिए, पूरा टाइम आप कंज्यूम कर जाएंगे सिर्फ मैथ मैथ में ही, फिर दूसरे सब्जेक्ट के लिए क्या टाइम बचेगा। तो अपनी कैलकुलेशन को इम्प्रूव करिए जितनी हो सकती है, और जितनी प्रैक्टिस हो सकती है क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, तब जाके आप कैलकुलेशन इंप्रूव होके मैथ को जल्दी कर पाएंगे। मैथ को जल्दी कर पाएंगे तो आपका टाइम सेव होगा, टाइम सेव होगा तो आप सिलेक्शन दूसरे सब्जेक्ट को भी टाइम दे सकते हो, और दूसरे सब्जेक्ट को टाइम देंगे तो आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें को आपको ध्यान रखना है, छोटी-छोटी बातों को पकड़ के ही सिलेक्शन तक पहुंचा जा सकता है। डायरेक्ट किसी का आज तक कोई रास्ता बन नहीं पाया और नहीं बन पाएगा। देख लेते हैं 120 की मल्टीप्लाई 25 में करनी है, तो स्टेप वही है, 120 को 4 से भाग कर दो। अब 25 वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है, जब 5 वाला था तो उसमें 2 से भाग कर देते, अब 25 में 4 से भाग करना है बस। तो 120 को 4 से भाग करेंगे कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा। 30 में दो जीरो बढ़ा देंगे कितना, 3000। ये बिल्कुल सिंपल है। 120 को 4 से भाग करेंगे 30 आया, और 30 में 100 की मल्टीप्लाई देख लो, या तो आप मल्टीप्लाई सोच लो कि मल्टीप्लाई करनी है भाई जब भी 25 से 100 की, या फिर दो जीरो बढ़ानी है, तो 30 में दो जीरो बढ़ाएंगे कितना आ जाएगा, 3000 आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट आपका देख लेते हैं इसको भी 289 समझ लीजिए ये वाला है 289 eighty nine into two twenty five ठीक है, 25 की मल्टीप्लाई करनी है 289 में। अब ये तो काफ़ी टाइम ले सकता था आपका, पर यहाँ पे टाइम नहीं लेगा। स्टेप वन में क्या आ गया, 289 को डिवाइड करा फोर से तो 72.25 आ गया। और जब आप इस चीज़ से को अपनी मतलब प्रैक्टिस में ले आएँगे ना, ज़्यादा से ज़्यादा मल्टीप्लाई इसी तरीके से करेंगे तो आप आधी चीज़ों का तो ऐसे ही मतलब याद हो जाएगी, ठीक है। जैसे 289 आया, उसको चार से भाग किया तो 72.25 आ गया, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा बड़ी मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड नहीं है। तो अब इसमें सौ की मल्टीप्लाई करनी है, सौ की मल्टीप्लाई क्या करना है, मतलब कि पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो बस ये पॉइंट हट जाएगा, तो कितना बचेगा, सात हज़ार दो सौ पच्चीस। समझे आप इस बात को, ये इसमें मल्टीप्लाई होगी तो बस पॉइंट हट जाएगा। तो ये चीज़ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए सिर्फ आपको यहीं पे करते ही आंसर आ गया था, क्योंकि आपको पता है सेकंड स्टेप में हमें सौ की मल्टीप्लाई करनी है, तो सौ की मल्टीप्लाई करने का मतलब ये पॉइंट हटेगा, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं थी। यहीं पे डायरेक्ट आप seven two two five answer लिख देते तो ये स्टेप नहीं करने की ज़रूरत थी, तो बस चार से डिवाइड करते ही आपका आंसर आ गया था। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब लिखना तो है ही नहीं है। अब नेक्स्ट स्टेप है आपका ये वन थ्री सिक्स फोर की मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव में करनी है, तो स्टेप वही रहेगा, ट्वेंटी फाइव में मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि चार से भाग करना है। वन थ्री सिक्स फोर को चार से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री फोर वन, और थ्री फोर वन के सामने बस दो जीरो बढ़ा देनी है, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका, तो आंसर आ जाएगा चौंतीस हज़ार सौ। ये यहाँ पे वन देखिए वन भी आएगा, three four one double zero आएगा, यहाँ पे वन में लगाना भूल गया, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, three four one double zero, चौंतीस हज़ार सौ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब 25 की मल्टीप्लाई आप किसी भी नंबर में कर सकते हैं, ठीक है। 25 की मल्टीप्लाई को किसी भी, कितनी भी बड़ी नंबर हो, यहाँ पे कितनी भी बड़ी डिजिट हो, आपको बस चार से डिवाइड करना है और उसके सामने दो जीरो बढ़ा देनी है। चार से डिवाइड करना है, दो जीरो बढ़ा देनी है, चार से डिवाइड करना है, दो जीरो बढ़ा देनी है। जब भी किसी नंबर को पाँच से करना है मल्टीप्लाई तो उसकी दो, दो से भाग करना है और एक जीरो बढ़ा देनी है, दो से भाग करना है, एक जीरो बढ़ा देनी है। इसको सिर्फ आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए। टाइप थ्री पे आ जाते हैं। जब आपको किसी भी नंबर को 125 से मल्टीप्लाई करनी पड़ती है, कितने से, 125 से। तीसरे वाला टाइप है 125 वाला, तो 125 में आपको क्या करना है, सिर्फ ध्यान रखना है कि पहली बार हमने दो से भाग किया था जब पाँच से मल्टीप्लाई करी थी, जब 25 से मल्टीप्लाई करी थी किसी भी नंबर में तो चार से भाग किया था। अब की बार 125 से मल्टीप्लाई करनी है तो अब की बार 8 से डिवाइड करना है, किसी जिस भी नंबर की हम मल्टीप्लाई करेंगे 125 में तो उसकी उसको 8 से भाग कर देना है। 18 को 8 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 2.25, और इसमें करेंगे अब की बार 1000 की मल्टीप्लाई, यानी कि तीन जीरो बढ़ानी है। तीन जीरो बढ़ाने का मतलब है एक तो ये पॉइंट हटेगा तो दो जीरो तो यही कट जाएगी, फिर एक जीरो बढ़ेगी तो 2250 आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या सोचना है आपको, जब भी किसी भी नंबर को 125 से मल्टीप्लाई करना है तो 8 से भाग करो, तीन जीरो बढ़ा दो, 8 से भाग करो, तीन जीरो बढ़ा दो, 8 से भाग करो, तीन जीरो बढ़ा दो। ये बस आपको अपने माइंड में सेट कर लेना है। देखिए 125 की मल्टीप्लाई 400 में करनी है तो इसको 8 से भाग करेंगे कितना आ जाएगा, आठ पंजे चालीस, पचास आ जाएगा। और पचास के सामने तीन जीरो बढ़ा दो, कितना आ जाएगा, पचास हज़ार आंसर। तो कितनी सेकंड लगी, एक सेकंड भी नहीं लगेगी जब आप इसकी मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लेंगे। जितना मैं आपको समझा रहा हूँ उसमें टाइम लग रहा है, अदरवाइज आप सोचो दिमाग में, बोलना भी नहीं है, सिर्फ सोचना है, दिमाग में सोचो और आंसर बता दो, दिमाग में सोचो और आंसर बता दो, यही होता है, ठीक है। तो इसका आपको क्या करना है, 400 को भाग करना है एट से और तीन जीरो बढ़ा देनी है, बस आपका आंसर आ गया। अब 289 की मल्टीप्लाई twenty five, one twenty five में करनी है तो क्या करना है, इसको 8 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, thirty six point one two five और इसमें तीन जीरो बढ़ानी है। अब मुझे एक चीज़ बताइए, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि तीन जीरो बढ़ानी है, अगर आप इसको डायरेक्ट 8 से डिवाइड करें तो आपका आंसर आ गया ना, यही तो आंसर है। अब यहाँ से बस हमने पॉइंट ही तो, क्योंकि हमने इसमें तीन की, तीन, तीन जीरो बढ़ानी है या फिर एक हज़ार की मल्टीप्लाई करनी है, तो एक हज़ार की मल्टीप्लाई करने का मतलब है ये पॉइंट हटेगा बस, ठीक है। तो छत्तीस हज़ार एक सौ पच्चीस आंसर आ गया। इसको बस 8 से डिवाइड ही तो करना है, मतलब मल्टीप्लाई करने को बोला है two eight nine one two five की इतनी लंबी मल्टीप्लाई करना है और आपको करना क्या है, सिर्फ एक चीज़ कि इसको 8 से डिवाइड करना है, आपका आंसर ये, ठीक है। तो नहीं, बहुत ईजी ट्रिक है, अगर आप इसका यूटिलाइज करते हैं कैलकुलेशन में तो बहुत हेल्प करने वाली है, ठीक है। टाइप फोर पे आ जाते हैं। टाइप फोर आपकी ग्यारह की मल्टीप्लाई जब भी किसी नंबर से करनी पड़ती है, तो देखिए इसकी वैसे मैं बस आपको अलग से बता रहा हूँ क्योंकि एक ये इजी ट्रिक है, बाकी इसकी देखिए टाइप फाइव में ये भी कवर हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह वाला कंडीशन भी टाइप फाइव में कवर हो जाएगा। टाइप फोर है आपका, जब भी किसी नंबर की मल्टीप्लाई करनी है ग्यारह में, ठीक है, ग्यारह की मल्टीप्लाई करनी है या फिर किसी भी नंबर में, जैसे तैंतीस में ग्यारह की मल्टीप्लाई करनी है, आपको क्या करना है, दोनों साइड में थ्री थ्री लिख लेना है, यानी कि इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो थ्री और इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे थ्री और इन दोनों को प्लस करके लिख दो बीच में आंसर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस, इसको बाहर लग, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करो फोर और इसकी मल्टीप्लाई इसमें फोर करो फोर, सॉरी सिक्स, और इन दोनों को प्लस करके कितना आएगा दस, तो दस को यहाँ पे दस नहीं लिखना है, यहाँ पे जीरो लिखना है। जब भी कैरी बचेगा उसको इस, इसमें ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा सेवन जीरो फोर। एक और देख लेते हैं, अब तीन नंबर वाला है, इसकी मल्टीप्लाई करने में ग्यारह में, तो क्या करना है, इसको लिखो इस साइड में, इसको लिखो इस साइड में, फिर क्या करना है, इसकी सॉरी इसको प्लस करके लिख दो यहाँ पे और इसको प्लस करके लिख दो यहाँ पे। एक बार और बताता हूँ, ग्यारह की मल्टीप्लाई भी कई बार आपको करने को मिल जाती है कहीं कितनी जगह पे। वैसे मैं अभी जो ट्रिक बताने वाला हूँ ना आपको सेकंड पार्ट में, उसमें ये सब कवर हो जाएगा। ये तो उन, उस ट्रिक से थोड़ी इजी ट्रिक है ये वाली, पर उस ट्रिक में तो सब कुछ कवर हो जाएगा, पूरी मल्टीप्लाई कवर हो जाएगी, ठीक है।
तो क्या आपकी ट्रिपल थ्री की मल्टीप्लाई इलेवन में करनी है? तो मैंने क्या बताया, इसकी इसमें करेंगे यहाँ पे लिख देंगे, इसकी इसमें करेंगे यहाँ पे लिख देंगे। बीच वाले, बीच में क्या आता है प्लस करके। अब तीन है तो क्या करना है आपको, पहले इन दोनों को प्लस करके लिख दो और फिर इन दोनों को प्लस करके लिख दो, तो सिक्स सिक्स आ जाएगा आंसर। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपकी ये वीडियो पसंद आ रही होगी और ये ट्रिक आपको सभी समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट आपका 12 से 19 तक की जितनी भी मल्टीप्लाई होगी, तो बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, 12 से 19 तक की मल्टीप्लाई करने का। जैसे 34 की मल्टीप्लाई 12 में करनी है, ठीक है, तो क्या करना है, सबसे पहले तो ये वन होता है, इसको हटा दो। अब 34 की मल्टीप्लाई सिर्फ हमें टू में करनी है, ये सोचना है आपको, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, ध्यान से देखिएगा, चार की मल्टीप्लाई टू में की कितना आ गया एट, ठीक है। फिर चार की मल्टीप्लाई थ्री में की प्लस फोर, पीछे वाला नंबर प्लस कर दिया, तीन दूनी छः और चार दस, दस की जीरो और एक कैरी ले लिया नीचे, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, इसके आगे कुछ नहीं है तो जीरो में मल्टीप्लाई करनी है, हमेशा इसके आगे कुछ नहीं होगा तो जीरो में मल्टीप्लाई करेंगे, टू की जीरो में करेंगे तो जीरो प्लस थ्री करेंगे तो थ्री प्लस वन तो फोर। एक बार और बताता हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। देखिए थ्री फोर की मल्टीप्लाई ट्वेल्व में करनी है, आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, पर जो मैं तरीका आपको बता रहा हूँ अगर आप उसको बार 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 यूज करते हैं तो बहुत जल्दी कैलकुलेशन कर लेंगे, बहुत जल्दी आप इसको सोल्व कर सकते हैं। देखिए चार की मल्टीप्लाई टू में की एट आ गया, चार की मल्टीप्लाई थ्री में करी प्लस फोर करा तो कितना आ गया टेन, टेन का हमने रखा यहाँ पे जीरो और एक कैरी वन ले लिया। फिर टू की ये वन तो काट ही देंगे हम, ठीक है, बारह की में बस टू ही, टू का ही काम रहेगा। फिर यहाँ पे आपको जीरो मान लेना है इसके आगे हमेशा ही, और इसकी मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे टू की जीरो तो जीरो और प्लस थ्री, वो सॉरी थ्री और प्लस ये कैरी वन तो फोर आ जाएगा। अगर समझ में नहीं आया तो नेक्स्ट में आ जाएगा, देखते रहिए। देखिए सबसे पहले इस वन को काट दो, जैसे बारह है या कोई भी नंबर है उसको काट दो यहाँ पे, बस उसके लास्ट वाली डिजिट लो और उसकी मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करो। टू की मल्टीप्लाई फाइव में की तो कितना आएगा जीरो, टेन आएगा तो जीरो लेना है और कैरी रख लेना है, ठीक है। फिर छः दूनी बारह, ठीक है, बारह और पाँच आपका कितना हो गया सत्रह और एक अट्ठारह, अट्ठारह का एक का और हासिल लग गया एक, ठीक है। उसके नीचे एक कैरी जो होगा उसके नीचे लिख लेना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपका सात दूनी चौदह और छः बीस और एक इक्कीस, इक्कीस का एक का हासिल लघु दो। फिर यहाँ पे जीरो ही मानना है आपको, दो की जीरो में करेंगे जीरो सात और दो यहाँ पे है एक कैरी, इसको प्लस करके लिख लेंगे नाइन, तो कितना हो गया नाइन वन एट जीरो। देखिए मुझे लग रहा है कि आपकी ये समझ में नहीं आ पा रहा है, तो एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा ये चीज़ आपकी समझ में आ रही है नहीं आ रही है। लास्ट वाला टाइप फाइव आपकी समझ में आया नहीं आया, एक बार और रिपीट कर देता हूँ। देखिए ध्यान से देखना है, सेवन सिक्स फाइव की मल्टीप्लाई करनी है तो सबसे पहले तो इसको हटा दो वन को। अब खेल बचा है सेवन सिक्स फाइव और टू का, तो क्या करना है आपको, सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई इसमें करो, तो डबल डिजिट नहीं लेनी है। जैसे मल्टीप्लाई में जब भी कोई डबल डिजिट आ जाती है तो हम उसमें से एक लिख लेते हैं और बाकी का कैरी ले लेते हैं, वैसे ही करना है। तो पाँच दूनी दस, दस की जीरो लेंगे, एक यहाँ पे नीचे कैरी लिख लेंगे, वन आ गया। फिर नेक्स्ट में हमको क्या करना होता है, छः दूनी बारह, ये बारह का किया, फिर पीछे वाला प्लस कर लेंगे, जितनी डिजिट पीछे आती जाएंगी उसको प्लस करते चलेंगे साथ साथ में। तो छः दूनी बारह और पाँच सत्रह और एक कैरी का था तो यहाँ पे कितना आ जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह का एट और कितना बचेगा कैरी वन, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, इसकी मल्टीप्लाई करनी है, सात दूनी चौदह, अब यहाँ पे इसके पीछे कौन सा है छः, तो चौदह की छः में प्लस करेंगे कितना आ जाएगा बीस, और कैरी एक वन था तो इसको यहाँ पे आ जाएगा इक्कीस, तो एक ही आ जाएगा। तो कैरी कितना बचेगा, हासिल कितना बचेगा दो। नेक्स्ट मैंने आपको बताया था यहाँ पे जीरो मान लेना है हमेशा, और टू की मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे तो जीरो और प्लस करेंगे सात तो कितना आ जाएगा सात, और ये जो कैरी का है दो, इसको नाइन, ये आपको करना है। तो ये भी अच्छा तरीका है, अगर आप इसको यूज करते हैं, बार बार यूज करते हैं तो ईजिली कर लेंगे। फोर्टीन की मल्टीप्लाई सेवनटीन में करनी है, तो क्या करना है सबसे पहले ये वन तो आपको हटा ही देना है, ठीक है। जब भी सेवनटीन या फिर नाइनटीन तक किसी की भी मल्टीप्लाई करनी है तो ये वन हटा देना है हर बार। तो क्या करना है आपको, सेवनटीन को प्लस करना है फोर्टीन में, तो कितना हो जाएगा चौदह और सात इक्कीस, और उसके सामने एक जीरो लगा देनी है, तो दो सौ दस। ध्यान से देखिएगा, ये वन हटा देना है और सात और इन दोनों को प्लस करना है एक बार तो, और एक बार मल्टीप्लाई करना है, वो मैं बताऊंगा। इन दोनों को प्लस किया इक्कीस आया, इसके सामने जीरो लगा दो और सात की मल्टीप्लाई चार में कर दो, ठीक है। एक बार इसको भी हटा दो फिर दूसरे वाले स्टेप में, और इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे कितना आया ट्वेंटी एट, इन दोनों को प्लस करेंगे तो टू थ्री एट आंसर आ जाएगा। तो विद इन सेकंड के क्वेश्चन है, देख लेते हैं एक दो और। वन हटा दो सबसे पहले तो, फिर क्या करना है तेरह और सात को प्लस करेंगे दो सौ और सात या इक्कीस, तो कितना हो जाएगा दो सौ इक्कीस आपका आंसर हो जाएगा। सात और तेरह आपका कितना आएगा बीस आएगा, जीरो मैंने पहले ही बढ़ा दी थी दो सौ इसलिए डायरेक्ट बोल दिया, कभी कंफ्यूज हो जाए कि यार तेरह और सात को प्लस करके दो सौ कैसे हो सकता है। क्या बताया था मैंने, इसको वन को हटाओ, तेरह और सात को प्लस करो और एक जीरो बढ़ा दो, दो सौ और सात या इक्कीस इसको प्लस करेंगे तो टू टू वन आंसर आ जाएगा। एक और देख लेते हैं, इसकी करनी है तो उन्नीस और छः कितना हो जाएगा पच्चीस, एक जीरो बढ़ा दो तो कितना हो गया ढाई सौ, ठीक है। फिर नेक्स्ट में क्या होता है, नौ की छः में करेंगे कितना हो जाएगा चौवन, और इन दोनों की प्लस करेंगे तो तीन सौ चार आपका आंसर आ जाएगा। तो बहुत आसान है, टाइम नहीं लगाना है बिल्कुल भी, ठीक है। तो।